नमस्कार दोस्तों, मैं राधा आपके अपने राधे किचन में स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे दाल मखनी। इसके लिए हमने लिया है एक कटोरी मैंने ली है Sabut urad dal और उससे छोटी कटोरी मैंने लिया है Rajma. हमने दाल ज़्यादा ली है उड़द की और Rajma हमने एक कटोरी लिया है। इसे हमने अच्छे से धो के लगभग मैंने इसे सात घंटे के लिए, छः से सात घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। और दाल मखनी बनाने के लिए ये करना बहुत ज़रूरी पॉइंट है कि हमें दाल को कम से कम छः से सात घंटे के लिए इसे भिगो के रखना होता है, जिससे कि अच्छे से फूल जाए। अब इसमें मैं चार टमाटर मिला रही हूँ मीडियम साइज़ के, और कुछ खड़े मसाले और पिसे मसाले भी इसमें मिलाऊंगी। इसके लिए मैंने खड़े मसालों में लिया है, मेरे पास मैंने लिया है चार Tej Patta, ये बहुत छोटा है, आप चाहे दो डालें। मैंने दो हरी इलायची ली है, दो बड़ी इलायची है, दो चुटकी मैंने लिया है दालचीनी का पाउडर, आप चाहे स्टिक ले लीजिए। तीन मैंने Long लिए और दस बारह दाने मैंने काली मिर्च के लिए हैं। वो सभी मसाले मैं इसमें मिला रही हूँ। और पिसे मसालों में हमने लिया है स्वाद अनुसार नमक, नमक थोड़ा कम ही डालें आप। और इसमें आधी चम्मच मैं हल्दी मिला रही हूँ, एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है और मैं इसमें मिला रही हूँ दो से तीन टेबल स्पून मैं इसमें देसी घी मिला रही हूँ। आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। नमक कम मैंने इसलिए डाला है क्योंकि हमें इसमें अभी मक्खन भी मिलाना है। अब इसे हमें कम से कम कोशिश ये करनी है कि पाँच से छः सीटी आने के बाद हम इसे पंद्रह मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में भी इसे पकाएंगे, जिससे कि अच्छे से घुट जाए। और इसमें एक्स्ट्रा पानी मैं नहीं मिला रही हूँ, जो मेरा पानी मैंने भिगोने के टाइम पर डाला था उसी पानी में मैंने इसे उबाला है। अब हमें इसे अच्छे से, आप देख सकते हैं कि दाल मेरी अच्छे से गल गई है। आप चाहें तो इसमें से टमाटर के छिलकों को हटा भी सकते हैं, मैंने हटाया नहीं इन्हें, पर हटा दें तो सही है। अब इसे हमें अच्छे से, मैंने इसे करची से अच्छे से इसे मिला लिया है, घोट लिया है। अभी आपको ये दाल पतली लग रही होगी, परंतु ये जैसे जैसे बनती है ये अपने आप गाढ़ी हो जाती है और जब इसे पूरी तरीके से पक जाती है उसके बाद ये ठंडी होने पर और भी गाढ़ी हो जाती है। मैंने कढ़ाई में दो से तीन टेबल स्पून मैंने मूंगफली का तेल डाला है और जैसे ही हमारा तेल हल्का सा गर्म होता है मैं इसमें मिला रही हूँ। मैंने चार छोटी मीडियम साइज़ की जो बटर की टिक्कियाँ आती है वो मैंने चार टिक्कियाँ इसमें डाली हैं। आप अपने स्वाद अनुसार बटर की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसी पे मैंने मिला दिया है दो चुटकी हींग। हींग से दाल का फ्लेवर अच्छा आता है क्योंकि उड़द की दाल काफ़ी भारी होती है खाने में, तो ये उससे हमें हमारी सेहत के लिए भी अच्छा रहेगा। इसी के साथ मैंने इसमें एक चम्मच जीरा भी मिला दिया है।
इसे ठंडी आंच में ही करिएगा, क्योंकि अगर हम तेज़ आंच में इसको करेंगे तो हमारा बटर जल जाएगा। अब इसी में मैं लहसुन, हरी मिर्ची और अदरक का मैंने थोड़ा सा पेस्ट बना लिया था, वो इसमें ऐड कर दिया है और कुछ लच्छे मैं इसमें अदरक के भी डाल रही हूँ। ये ज़रूरी नहीं है कि दाल मखनी में हम लहसुन अदरक वगैरह डालें, अदरक से फ्लेवर अच्छा आता है इसलिए डाला जाता है, और लहसुन क्योंकि टेस्ट को बढ़ाता है इसलिए मैंने डाला है। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी मिलाई है थोड़ी सी, और गरम मसाला मैं इसमें एक चम्मच मिला रही हूँ। वैसे तो मार्केट में दाल मखनी का मसाला भी मिलता है, पर मैंने घर का ही गरम मसाला इसमें ऐड किया है। इसे अच्छे से हम भून लेंगे। मसालों से एक बहुत अच्छी स्मेल सी आने लगी है, तो इसका मतलब हमारा मसाला ये पक चुका है। मैंने इसमें प्याज नहीं डाला है, आप चाहें तो प्याज का तड़का भी इसमें लगा सकते हैं, पर दाल मखनी में प्याज का तड़का ना भी लगाएं तो भी चल सकता है, ये आपके टेस्ट के ऊपर है। हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें हमारी दाल को मिला रही हूँ। अब हमें हमारी इस दाल को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए, 10 से 15 मिनट तक ये दाल थोड़ी और गाढ़ी हो गई है। लगभग हमारी दाल बनकर पूरी तरीके से तैयार है। अब हम इसमें मिलाते हैं इसके स्वाद को और दोगुना करने के लिए मलाई। ये बिल्कुल फ्रेश मलाई है। मैंने लगभग इसमें एक छोटी कटोरी मलाई मिलाई है पूरी। इससे इस दाल का स्वाद और भी बढ़ जाएगा और दाल मखनी में ये बहुत अच्छा भी लगता है, खाने का टेस्ट भी बढ़ जाता है। इसी के साथ मैंने बिल्कुल थोड़ी सी कसूरी मेथी इसमें मिलाई है, बिल्कुल थोड़ी सी, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और जो थोड़ा सा मेरा अदरक का लच्छा बन गया था वो भी इसमें मैंने मिला दिया। लीजिए दोस्तों, हमारी दाल मखनी बनकर बिल्कुल तैयार है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब है। मैंने नान बनाए थे, नान की रेसिपी मैं जल्दी आपके साथ शेयर करूंगी। दाल मखनी के साथ नान का स्वाद खाने को दोगुना बढ़ा देता है। ये लीजिए, हमारी रेसिपी बिल्कुल बनकर रेडी है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।